हेलो हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंग्स कैसी हैं सब आई होप सब अच्छे होंगे सब एकदम भले चंगे होंगे और अभी हो रहा है सुबह का टाइम और बस मैं उठती जा रही हूँ और उठने के बाद में मैं सबसे पहले परदा खोलती हूँ तो कि मेरी आदत है यहाँ सबसे खड़े हो के देखने की थोड़ा सा अच्छा लगता है सुबह सुबह उठके और उसके बाद मैं अभी टाइम हो रहा है सुबह के 5 बच के 13 मिनट तो बस मैं थोड़ा सा मूझ धोलूँगी और बिंदी नहीं लगी है माथे में तो अजीब सा लग रहा है और बिंद हुआ भी भी नहीं है तो सुना सुना स्वावी मैं लग रहा हो रहे हैं और घुत हवाँ पाने सुना साूर भगवाण morgen और चलिये सबसे पहले मैं को नहीं सबसे पहले मैं के बूत अच्छा लगता है उस में यहां पर पहले खड़ी होती हूं और बश घूम टहल के फिर लग जाओंगी मैं अपने काम में यानि पूरे घर में मैं जाडू लगा डालूंगी क्योंकि सबसे पहले उस उब एक लीनिंग का ही काम होता है तो हम लीनिंग में ही लग जाते हूं और यह सांत वातावरण ह होता है जब ग्लीनिंग हम बहुत जल्दी फटा फट कर लेते हैं तो कि कोई फैलाने और विगाड़ने वाला नहीं रहता है तो सब पहले में जाके लगा लेरी हूं जाडू और आप में से कोई कॉमेंट करके कह रहा था दिया उल्टी जाडू लगाते हैं बहार से गेट की तरफ जाना चाहिए तो सामने के अभी काम भी चल रहा है तो पूरी गेली भरी हुए समान कुछ न कुछ महां रखा हुआ है और अक्सर गेट बंद भी रहता है तो इस वज़े से मैं इसी तरफ जाडू लगा के लाती हूं और गेट के बाहर मैं अलग से जाडू लगाऊंगी और ये भी कहते हैं सबसे पहले गेट के बाहर ही लगाना चाहिए तो वहां बहुत धूल मिट्टी हो रही है मैं उसे बाहर अलग से साफ करूँगी इसलिए अभी मैं नहीं गई हूं वहाँ पर साफ करने पहले मैं घर कर डालती हूं साफ और अभी नंदनी सो रही है तो अभी इस कमरे में भी नहीं लगाऊंगी बस ऑफिस वाले में जाड़ दे रही हूं बेडरूम भी पढ़ा है वो भी बाद में हो जाएगा तो बस यहां सब जगे जाडू लगा कि एक बार क्योंकि एक बार जाडू पोचा ये काम हो जाता ह है उसके बाद समझ दो आधा काम निपड़ जाता है और यहां पर सबसे में बात यह ना कि छोटे-छोटे खिलोने लेके आते हैं यान के तो सब अभी मैं सोफे के नीचे से निकाल के लाई हूं मैं इंसे कहती हूं बड़े खिलोने लाओ लेकिन छोटे ये ट्रेन, ट्रेन के ड्राइवर, ट्रेन की पटरी ये सबती जो विखरे-विखरे फैले रहते हैं पूरे घर में और हम मैं जा रही हूं पोच्छा लगाने के लिए आप में से कुछ लोग यह भी कहते हैं दी आप क्या मिलाते हैं पोच्छे में कि इतना छाग निकलता है तो मैं क्या है जाता है तो पोच्छे का पानी भरके रख दिया है साथी साथ पहले में डस्टिंग कर लूँगी जाडू के बाद ही कर रही हूं क्योंकि जाडू लगा के मतलब जाडू से पहले करो तो दुबारा से धूल चड़े आती है तो एक बार ऐसा होता है कि अगर कपड़ा मारते तो दूल ज्यादा खटी नहीं होती उतना गंदा नहीं हो पाता है अगर डेली डेली थोड़ा थोड़ा साफ करते रहो तो गंदे होने की ज्यादा नौमत नहीं आ पाती है और थोड़ा साही टाइम लगता है कि जहाड़ू कोचा कर रहे हैं तब साथी साथ में ये भी है क्या जिनकी छुट्टी है तो मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम भी कर लेती हूं कुछ बहुत सफाई का तो मुझे ये डन नहीं रहता है कि मैं लेट हो जाओंगी तो बस यहां किचिन में आपको देख रहा होगा फटा सा पैरदान पड़ा है तो पैरदान मैंने प तुरंती एक दिन में बदल देती हूं इसलिए जो भी हैं पुराने उरानी सब रखें क्योंकि किचिन में बार-बार बदलना पड़ता है इसलिए वहाँ वही यूज़ कर रही हूं पुराने वाले ही और अभी मुझे याद आया कि मैं इनकी मिट्टी जाड़ना बूली गई थी तो मैंने कई मुसे नाराज हो जाएंगी उनको जाड़ दूं क्योंकि किचिन में मेरे साथ में रहेंगी फिर गुस्ता रहेंगी तो इसलिए थोड़ा मिट्टी मिट्टी सी चड़ी हुई थी तो मैंने उनको भी साफ कर दिया है और थोड़ी दिर के लिए मैं जो यह कपड़े का स्टेंड है इसको उठा के रख दूंगी अंदर ताकि मैं बालकनी को भी साफ कर दूं और यह देखिया अंदर रखने में ही इसकी छड़ निकल गई है यही होता स्टेंड यह ज्यादा स्टेंड को भार ही लगा दूंगी ताकि सब के जब नहाने का टाइम आएगा तब तक यह कपड़े सूप जाएंगे क्योंकि मैंने साम को सुखायते और यह देखिये सूर्द हो चुका है और अभी सुबह की 6 बजे मैंने बताया तक करेट 6 बजे यहां पर सूर भगवान निकल आते हैं मौसम साफ रहता है जब तो यह देखिए 6 बजे निकल रहे हैं और इसके बाद यहां पर मैं जारी हो में गेट की बाहर की सफाई करने तो मैं आप लोगों को दिखाती हूं कि यहां पर बहुत अभी डेस्टिंग मतलब बहुत जादा मिट्टी हो रही क्यों और उसके बाद क्लीनिंग के बाद थोड़ा समय ने रेश्ट किया उसके बाद मतलब क्लीनिंग के बीच में रेश्ट नहीं करती हूं बाद में बैटके थोड़ी ते रेश्ट करती हूं फिर पानी पिया मैंने और मैं अपने लिए लेके आई थी रसी तो जितना मैं कर सकत यह नहीं है कि मुझे इतने बार करने हैं उतने बार मैं रसी कूद करती हूँ क्योंकि यह काफी ठीक रहता देट के लिए और पसीना पसीना होने के बाद रसी कूद के बाद मैं थोड़ी दिर पंकें बैटके पसीना सुखा लेती हूँ तब ही मैं नहाने जाती हूँ क्योंकि तुरंट नहालो तो दिक्कत हो जाती है पसीने के बाद और थोड़े से मुझे कपड़े दोने थे तो वो मैंने अभी गला के डाल दिये हैं और बातरूम वगरा साफ करना था वो किया है मतलब थोड़ा-थोड़ा साफ किया डीफ क्लीनिंग नी किया बातरूम की और बस अभी मैं नहा दो के आगी हूँ और नंदनी भी उड़ चुकी है और आजकल के मौसम में अगर हपते में दो बार बाल दोलो तो वो भी कम है क्योंकि इतनी जल्दी जल्दी खराब होते हैं पसीने वाले इस मौसम में कि दो दिन बाद ही ऐसा लगने लगता है कि फिर से सैंपू कर लो और अभी मैं तो रसी कूद कर लेती हूँ नंदनी अपना योगा भी करती है क्योंकि वो काफी टफ टफ योगा कर लेती है वो सारे तो मैं नहीं कर पाती हूँ तो मैं वो दिखा पाऊंगी वीडियो में दिखाऊंगी अगर बात में करेगी तो फिर मैं कभी और दिखा दूँगी और उसके बाद में अभी आ रहा था ताजा पानी तो मैं साथी साथ क्योंकि पूरे दिन धूप तेज रहती है तो मैंने सारे गमलों में पानी डाल दिया है उसके बाद मैं साथी मैंने पूजा के लिए भी पानी भरके रख लिया है और चाय वगेरा बनाने के लिए भी रख लिया है और यहाँ पर पूजा के बरतन मांज लिया है भगवान जी को भी इशनान करा दिया है और बस अब मैं कर लूँगी पूजा उसके बाद देखूँगी नास्ता पानी चाय जो भी करना होगा और अभी आयान को दूद नहीं दिया है मैंने तो अभी उसके लिए दूद वगेरा भी बाद में गरम करूँ और सुबह के रूटीन में सुबह की ये सारे काम निपटा लेने के बाद में लगता है कि घर का आदा काम तो हो ही चुका फिर बहुत आराम अराम से आप कर सकते हो कोई दिक्कत दिये हैं बाकी और अब मैं जा रही हूँ चाय बनाने क्योंकि अब लगी है चाय की तलब और सर भी धुला है तो फिर कड़क चाय पीने का मन कर रहा है तो में जारी हो चाय बनाने और साथ मैं ही आयान के लिए मैं दूद रख दूँंगी, गरम करके ताकि वो दूद पी के ओठ जाएगगा, उसकी आदत है कि जब नींड में होता है तभी मैं उसको दूद दे देती हूं, वो दूद पी लेता है तब उठता है और सोने से पहले हुआ दूद रखा है एक अलग से और जो बाकी चाय वाई के लिए वह भगौने में रखती हूं तो मैं दोने दूद गरम कर लूँगी क्योंकि आज कल मैंने बताया था ना साम को दूद आता है तो यह वाला दूद मुझे पूरे दिन चलाना होता है क्योंकि जहां से दूद बनाती तो उसके साथ चाय की जरूरत नहीं होती लेकिन पूहा ऐसा है कि उसके साथ चाय की जरूरत होती है बिना चाय के तो पूहा अंदर ही नहीं जाएगा तो इसलिए मैंने का चलो चाय बना लेते हैं बाद में बनाएंगे और पहले पोहे की तयारी कर लेते हैं वैसे और आज बनाने का मेरा मन नहीं कर रहा था क्योंकि चुट्टी वाला ही दिन होता है जब यह ओर सदलिया ना बनाओ और कुछ अपने मन का में बना सकती हूं क्योंकि बाकी दिन यह मुझे नहीं बनाने देते हैं तो इसलिए मैंने ओर नहीं सौरी पोहा निकाल लिया है और य यह मैं कडाई में तोहे की तैयारी कर लेती हूं तो यहांपर मैंने डाला है सर्सो का तिल पहले में रिफाइन में भी बना लेती थी लیکिन जबसे आप लोगोंने मना कर दे तक में इसका दूध लेके आ गई हूं और इ kilogram GPA वी मैं उठाऊंगी कहती हूं जल्दी उठने के लिए और यहां पर यह मसाले प्यास साथ में बुनी रहे हैं पोहे की वह कि तो मतलब यह पूरा तल लेती हूं और यह थोड़ा सा जो मोटा वाला पोओं होता है न वह है क्योंकि इस तरीकर माते थे लगता है क्योंकि बहुत पतला जो होता तो इस वज़े से थोड़ा चम्कीला चम्कीला वीडियो बनता है तो चाय नास्ता बन गया है नास्ता लगा रही है सब के लिए यह देखें प्लेट लग गई हूँ उपर से धनिया भी डल गई है तो आप लोग भी आ जाएए नास्ता कर लेते हैं पोहे का पोहा और चाय और नजनी ने बाकाएदा वाइट वाली प्लेट में लगाया है मैं अभी इस टील की उठा के ले आती है और जल्दी से लगा देती तेकि नजनी आराम से तसली से लगाती है जो चीछ जिसमें जो अच्छा लगता है और यह देखिए अंदर से उठके आए हैं और बाहर फि तो अभी टाइम हो रहा है पॉने नो बज रहे है नो बज में जा रहा है और यहां पर देखिए एक कप चाय हो गई है नास्ता भी हो गया है और यह दूसरी कप चाय चल लिए ग्यों एक कप चाय मन नहीं बढ़ा तुमने एक्स्टा बनाई क्यों पीनी पड़ेगी नहीं उसका थे उसके लोगी कफ गीने तो यह जूटा शूटा इनुटा थो इस बच जाती एक जितनी यह बची है नहीं तो बची वाली है लिए तुमने है अगर नहीं पीटे तो मिंगरं करके पी लेटी अब है मेरा जो छोटा वीडियो पनाई पता नहीं कितना वाला है आप लुग है इस वीडियो को यहीं पर एंड कर रही हूं मिलूगोंगी आप लोगों से अले वीडियो में और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देजेका न्यूंवे तो है कर दीजेगा नहीं है तो सब्सक्राइब कर दीजेगा तब तक के लिए बाई लब यू ओर टेक केर